हम पत्र लेखन की मूल बातें सीखेंगे। लेकिन सर, जब मैं पहली कक्षा में था तब मैंने पत्र लिखना सीख लिया था। हाँ, मैं तुम्हें दिखाऊँगा। वो चिट्ठियाँ नहीं बूंदी। मेरा मतलब वास्तविक लोगों को अपने जीवन के बारे में बताने के लिए पत्र लिखना है। लेकिन सर, हमें ऐसा करने के लिए पत्रों की आवश्यकता क्यों है? हमारे पास फेसबुक है, कक्षा में सुबानी फ़ोन की अनुमति नहीं है। अब अपनी नोटबुक खोलें और अपनी दादी को एक पत्र लिखें कि आपने छुट्टियों में क्या किया। लेकिन सर, अब क्या? सुबानी, मैं अपनी दादी के साथ रहती हूँ। वह पहले से ही जानती है कि मैंने छुट्टियों में क्या किया। ठीक तो अपनी चाची को अपनी नई साइकिल के बारे में बताने का अधिकार। मुझे एक नई साइकिल मिल रही है। कितना बड़ा आश्चर्य है। आपको कैसे मालूम? सर जानिए। तो पंडी, तुम्हें नई साइकिल नहीं मिल रही है। फिर मैं पत्र में अपनी चाची से कैसे झूठ बोल सकता हूँ? फिर जिस किसी से भी आपको बात करनी हो उसे पत्र लिखें। सर, अब कोई प्रश्न नहीं, केवल लिख रहा हूँ। सभी लोग होमवर्क के रूप में पत्र लिखकर कल ले आना। लेकिन सर, मुझे यह जानना होगा कि जो मैंने आपसे कहा था वह क्या है। ठीक है श्रीमान। ठीक है क्लास। मुझे आशा है कि आप सभी ने अपना होमवर्क कर लिया होगा। पंडी के उपयोग के बारे में क्या? क्या आपने अपना पत्र लिखा है? जी श्रीमान। अच्छा। अब यहाँ आए और इसे कक्षा में पढ़कर सुनाएँ। ठीक है। आपने अपना पत्र किसे लिखा है? मैंने यह आपको लिखा है, सर। मुझे? जी श्रीमान। आपने मुझसे इसे किसी ऐसे व्यक्ति को लिखने के लिए कहा, जिससे मुझे बात करने की ज़रूरत है, और मुझे आपसे बात करने की ज़रूरत है। महोदय, मैं आपको लिख रहा हूँ। फिर इसे पढ़े। यह पूछने के लिए पत्र की क्या मैं टिंकल शहर में अपने चचेरे भाई को पत्र लिख सकता हूँ? तो योजना बना रहे हैं। क्या आपको लगता है कि यह एक मज़ाक है? लेकिन सर, आप मेरे सवालों का जवाब नहीं देंगे। इसलिए मैंने सोचा कि मैं एक पत्र लिखूँगा और स्पष्टीकरण दूँगा। पांडे, यह बकवास बहुत हो गई। कृपया कल अपनी माँ से एक नोट प्राप्त करें। ठीक है श्रीमान। लेकिन सर, अब क्या? मेरी माँ को नोट किस बारे में लिखना चाहिए? अरे!